मंच पर विराजमान सभी माताओं, बहनों और भाइयों को नवीन का नमन स्वीकार हो। आत्मनिर्भर भारत और हिंदी दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। हिंदी और हिंदी संस्कृति की मजबूत नींव पर खड़ा भारत ही आत्मनिर्भर हो सकता है और एक आत्मनिर्भर देश में ही वहाँ की सभ्यता, संस्कृति अपना अस्तित्व कायम कर रख सकती है, फल फूल सकती है। तो सबसे पहले बात आत्मनिर्भर भारत की इमारत पर चढ़ने की सीढ़ी की। आत्मनिर्भर भारत एक ऐसा देश जो आर्थिक और सामाजिक रूप से स्वावलंबी हो, जिसमें अपनी सीमाओं की रक्षा करने, अपने हितों की रक्षा करने का भुजबल हो, जहाँ के लोग तकनीकी रूप से इतने सक्षम हों कि अपनी समस्याओं का उपाय स्वयं ढूंढ सके। समस्या का उपाय ढूंढने के लिए, सटीक उपाय जानने के लिए उस देश को जानने की आवश्यकता होती है और यह जानकारी उस देश देश के माटी के लाल से अधिक जैविक रूप से कोई और नहीं रख सकता है। मैंने जैविक शब्द का प्रयोग इसलिए किया है क्योंकि किताबों में डूब कर ली गई जानकारी से पानी पी पी कर लिया गया अनुभव अधिक प्रभावशाली होता है। पूरी अर्थव्यवस्था इसी सिद्धांत पर टिकी होती है कि ऐसे उत्पाद बनाए जाएं, ऐसी सेवाएं दी जाएं जो कि वहाँ के लोगों की ज़रूरतों को पूरी करती हों। इसके लिए वहाँ के लोगों को जानने की आवश्यकता है, उनकी धड़कनों को समझने की आवश्यकता है। अब टेस्ला नामक कंपनी के सीईओ श्री एलॉन मस्क से कोई पूछेगा कि भारत के यातायात समस्याओं का समाधान सुझाइए, तो वो बोलेंगे कि मेरी कार कंपनी का कारखाना लगवाइए और हम जो है रोज़गार देंगे लोगों को। तो क्या 20 लाख रुपए से, न्यूनतम 20 लाख रुपए से शुरू होने वाली कारें भारत की भीड़ को ढोने में सक्षम होंगी? नहीं। हमारी समस्या का समाधान तो रतन टाटा जैसे लोग देंगे जो बारिश में मोटरसाइकिल पर सवार परिवार को भीगते हुए देखते हैं तो उनको छतरी वाली कार नैनो का सौगात देते हैं। इसी बात पर बल देते हुए माइक्रोसॉफ्ट के वर्तमान सीईओ श्री सत्य नाडेला ने भी कहा था कि विश्व की सारी सरकारें चाहती हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कंपनी उनके यहाँ आए, रोज़गार अपना सेटअप लगाए और रोज़गार दे, लेकिन यह समस्या का अस्थायी समाधान है। स्थायी समाधान के लिए वहाँ के लोगों को सक्षम बनाना पड़ेगा।
वहाँ के लोग जब अपनी समस्याओं को समाधान करते हुए नए नए व्यवसाय के आयाम ढूंढेंगे, लोगों को रोज़गार देंगे, तभी देश आत्मनिर्भर बन सकता है। अब रही बात कि देश को सक्षम कैसे बनाया जाए और इसमें हिंदी की क्या भूमिका है, तो अगर कोई इसको हिंदी एक भाषा मात्र के रूप में समझने का प्रयास करेगा तो मुश्किल आएगी। अमेरिका में कोई पला बड़ा हो, हिंदी भाषा जानता हो, उसको भारत लेकर आया जाए तो क्या वो हमारी समस्याओं का निदान ढूंढ सकता है? मेरे हिसाब से नहीं, क्योंकि वो हिंदी भाषा मात्र को जानेगा, वो हिंदी के साथ जुड़ी हुई संस्कृति, सभ्यता को नहीं जानेगा। इसीलिए इसीलिए हिंदी और हिंदुस्तान की मूल संस्कृति में सना हुआ भारतीय ही माँ भारती को उनके पैरों पर खड़ा कर सकता है। इसके लिए एक जन आंदोलन की ज़रूरत होगी, जहाँ पे सभी लोग इसी धुनी में रहेंगे कि देश को आगे ले जाना है। हमें शुरू से शुरू करने की ज़रूरत पड़ेगी। कम से कम कम से कम कम से कम एक पीढ़ी को शुरू से शुरू करने की आवश्यकता होगी। शिक्षा के माध्यम से हमें अपने देश के बच्चों में राष्ट्रवाद, हिंदी हिंदी सभ्यता को उनके रगों में प्रवाहित करने की आवश्यकता होगी। हमें ज़रूरत है एक शिक्षा की, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, सबको शिक्षा। हमें ऐसे विद्यालयों की आवश्यकता होगी जहाँ से पढ़ा हुआ बच्चा स्वावलंबी होगा, उसके देश में राष्ट्रवाद होगा, उसकी अपनी एक सोच होगी, उसके पैर भारत की मूल संस्कृति में गड़े होंगे, साथ ही वो मंगल पर जाने की कामना रखे। वह अपने निजी स्वार्थों से ऊपर उठकर देश सेवा, देश को आगे ले जाने के भाव रखेगा। आजकल अंग्रेजी स्कूलों और अंग्रेजी के पीछे का जो पागलपन है वो किसी से छिपा नहीं है। अंग्रेजी का बोलबाला इतना है कि हिंदी माध्यम से पढ़े हुए पढ़े हुए बच्चे अपने ही देश में एक हीन भावना से ग्रसित होते जा रहे हैं। मैं अंग्रेजी का विरोधी नहीं हूँ, लेकिन उसके साथ आने वाली सभ्यता, थोपी जाने वाली सभ्यता का पक्षधर भी नहीं हूँ। ऐसी सभ्यता जो हमारे, हमारी संस्कृति में विश्वास को कमज़ोर करती हो, हमें मानसिक गुलामी से अधिक बलशाली और कुछ भी नहीं कर सकती। ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। अपने पड़ोसी देश चीन, जापान, दक्षिण कोरिया में देखें, उन देशों ने अपनी संस्कृति, अपनी भाषा का सम्मान करते हुए राष्ट्रवाद के बल पर पूरे विश्व में नाम कमाया। उदाहरण के तौर पर सभ्यता क्यों जरूरी है? उदाहरण के तौर पर हिंदी में पढ़ाया जाता है, कहा जाता है जननी और जन्मभूमि स्वर्ग से भी श्रेष्ठ है। इसका अंग्रेजी अनुवाद एक सार्थक वाक्य तो बनेगा, लेकिन बहुत सारे देशों में अर्थविहीन होगा, भावविहीन होगा। आप जाकर बोलिए पश्चिमी देशों में, the mother and the motherland are even superior to heaven. बहुत सारे लोग बोलेंगे क्या बकवास कर रहे हो, लाओ स्वर्ग जाने की सीढ़ी बताओ। तो इस मंच के माध्यम से मैं सरकार से आह्वान करना चाहूँगा कि शिक्षा पे सबको शिक्षा, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के दिशा में अधिकतम निवेश करें। अब जो लायक रहेगा लोग उसी की सुनेंगे, जो काबिल रहेगा विश्व में वही काबिज होगा, इतिहास गवाह है। आप जर्मनी में जाइए, जर्मन सीखनी पड़ेगी। रशिया जाइए, चीन जाइए, दक्षिण कोरिया जाइए, वहाँ की स्थानीय भाषा और सभ्यता सीखनी ही पड़ेगी अगर आपको वहाँ पे व्यवसाय करना है, फलना फूलना है। तो देश देश अगर शक्तिशाली बनेगा तो भाषा अपने आप फलेगी फूलेगी। साथ ही आज जितनी तेजी से वैश्वीकरण हो रहा है, उससे भी अधिक तेजी से दीवारें बनाई जा रही। ऐसे में वसुधैव कुटुंबकम अपने हृदय में रखा रखा हुआ भारतीय ही तम के गर्त में डूबते हुए विश्व को रास्ता दिखा सकता है। इसी के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देता हूँ।